तो ऐसे case में आपको hardware वाले से RAM नहीं बढ़ाना है Do not connect your computer power cable और laptop charger pin without मत किजिएगा, ऐसा मत किजिएगा क्योंकि CPU के अंदर आपको पता है कि hardware component है पहली चीज तो और उनके wipe ने फ्रीच का बड़न स्टार्ट कर दिया और दो तीन घंटे के बाद उनको अचानक याद आ गया दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने आलो ऐसी साथ बाते जो कि आपको computer और laptop यूज करते समय ध्यान में रखनी चीए कौन सी सीजे करनी चीए कौन सी नहीं करनी चीए अगर आप जानने में इंट्रेस्टेड होते वीडियो एंड तक देखिएगा सी दीबात नो बख्वास मैं सतीश complete technology channel में आप सबका स्वागत करता हूँ let's begin point number one do not connect your computer power cable और laptop charger pin without earthing जी हाँ दोस्तों अगर आपके घर में earthing नहीं है तो आपको वहाँ पे computer का power cable connect नहीं करना चाहिए क्योंकि earthing होना बहुत ज़रूरी है आपके computer और laptop charger के लिए भी basically जब आप computer की pin लगाते है तो उसमें तीन pin रहती है आपको पता रहेगा एक रहता है phase, एक रहता है neutral और एक रहता earthing का तो earthing में वहाँ पे return supply होता है तो earthing अगर नहीं है तो जो computer के अंदर suppose current generate होता है वो current ground नहीं होता है और उसकी वज़े से आपके motherboard को damage होने की chance से damage नहीं कि क्या होता है motherboard का land card खराब होता है या फिर graphic card जो attach कि है वो बंद हो जाता है चलना तो ऐसे में आपके computer के लिए यह बहुत honey का रख है मतलब यह चीज आपको ध्यान में रखनी कि आपके अगर में earthing है के नहीं है पहले चेक कर लो जहां पे भी आप laptop का charger लगा रहे हूं वहां पे earthing है के नहीं है तो वो ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी आपके लिए तो यह चीज आपको computer या laptop इस्तेमाल करते समय सबसे पहले no down करनी है point number two do not shut down your computer directly with power button जी हाँ दोस्तो आपका computer जो है उसे start करते समय तो आप power button से start करते है लेकिन shutdown करते समय power button से shutdown मत कीजिए वो जो power button है उससे shutdown नहीं करना है shutdown का एक procedure रहता है Windows के अंदर shutdown आपको option मिलता है जो screen की उपर मैं आपको दीखाता हूँ आप वहाँ से shutdown कर अगे तो वो proper shutdown होता है basically आपको यह shutdown इसलिए करना है क्योंकि जब आप computer स्टार्ट करते हैं वहाँ पे बहुत सरे background में program रन होते है Windows operating system वहाँ पे run मतलब चालू है जैसे कि आप example ले लो एक speed में बाइक आप चला रहे हो और अचानक brake दबा देते हो slowly नहीं अचानक brake दबा देते हो होने क्या वाला यह बतानी की ज़रत नहीं है तो अगर आप चाहते कि आपके computer में ऐसा ना हो आपकी operating system damage ना हो operating system की files corrupt ना हो damage ना हो तो आपको computer को proper shutdown में धर सी shutdown करना चाहिए यह बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए point no.3 बहुत बार हमारा computer slow हो जाता है मतलब हम एक दो साल computer use कर लेते तो slow हो जाता है अब जो application हम starting में use करते थे Microsoft Word वही हम चला रहे हैं अभी वही काम है हमारा लेकिन अब slow चल रहा है तो आप hardware वाले को बुलते हैं और बोलते हैं कि यार मेरा computer slow हो रहा है तो वह बोलता है कि यार RAM बढ़ा दो तो ऐसे case में आपको hardware वाले से RAM नहीं बढ़ाना है क्योंकि आपके computer में पहले है तो Microsoft Word चल रहा था अभी नहीं चल रहा है दो साल के बाद हाँ अगर आपने Microsoft Word नया डाला है तो possibility है कि वहाँ पर slow चल सकता है उसके लिए RAM बढ़ाना ज़रूरी हो सकता है लेकिन हर टाइम बढ़ाना की ज़रूरत नहीं है देखिए दो साल आप computer यूज कर रहा है तो वहाँ पर उसके अंदर जो files है system की वह properly organized नहीं है कभी-कभी Windows के अंदर आपने बहुत कुछ भर दिया है Windows का जो system dry उसमें तो ऐसे case में आपको Windows को reinstall करने के ज़रूरत है आपकी important file आप D और E-draw में रखिए और Windows को reinstall कीजिए आपका computer आपका system दुबारा वैसे start होगा बस Windows को reinstall करते समय यह ध्यान में रखना है कि आपने जो software की license लिए वह आपके पास पहले से होने चाहिए और फिर अब दुबारा उन license को इंटर करके वो software अक्टिवेट कर सकते लेकिन आपको यहाँ पर RAM बढ़ानी के ज़रूरत नहीं बहुत सरो लोग गलत सला भी देते है RAM बढ़ानी के ज़रूरत तब है जब आपको लगता है कि अब मुझे ग्राफिक software यहाँ पे चलना है लेकिन यह चलने आए तो आप RAM बढ़ा सकते है इस case में आप RAM बढ़ा सकते है तो यह एक point आपको याद रखना है Point No.4 जो कि बहुत important है बहुत सरो लोगों को पता भी नहीं है वो अपने desktop पे फाइल भर भर के रखते है जैसे कि वहाँ पे मेला लगा हो फाइलों का तो फाइलों का मेला desktop पे मत लगा हो क्योंकि desktop belongs to cdry desktop की जो भी फाइल दीखती है वो सब cdry में रहती है and cdry के अंदर होती है system files windows की सभी फाइल तो cdry को आपको खाली रखना बहुत ज़रूरी है आप desktop पे जादा फाइल रखोगे media फाइल रखोगे बहुत कुछ रखोगे तो automatically आपका system का performance slow होने वाल है low होने वाल है तो ऐ अगर आपने बरबर के कुछ रख दिया है तो वह पे कुछ काम होने वाला नहीं है simple सी बात है यह मैंने आपको इस पॉइंट में समझा दी है नेक्स पॉइंट यानि पाचव पॉइंट उनके लिए है जो अपने computer को बहुत ही रखली यूज करते है जैसे कि example ले लो आपका computer अपने start रखा है आप कुछ काम कर रहे हो उसमें ही आप CPU को इदर उदर मूह कर रहे हो आडा टेडा कर रहे हो मत कीजिएगा ऐसा मत तो ऐसे में आपके hard disk का head है वो platter से टकरानी के chances रहते है और head crash होने के chances है head crash से क्या होता है head crash से platter के उपर का data loss होने के chances है दोस्तों तो आपका computer जब चालो ही तो आप उसे इदर उदर मूह नहीं करना है आपको उसे ज्यादा shake नहीं करना है एक जगा पे रखेंगे तो अ दिमाग में रखेंगे नहीं बनाया रहता है लेकिन system को portable device ध्यान में रखेंगे नहीं बनाया रहता है तो इसलिए system चालो है तो उसे ज्यादा हिलाओ मत नेक्स्ट पॉइंट है जैसे हम अपनी सिहत का ध्यान रखते है वैसे अपनी system का भी हमें ध्यान रखना चीए तीन म उसके उपर अलड़ी मैंने वीडियो बनाया था जो आई बटन पर आपको मिल जाएगा या पिर आप कोई भी छोटा ब्लोर लेकिया सकते सो देर सो रुपए का जो मार्केट में मिलता है उससे आप उसके अंदर का dust क्लीन कर सकते ऐसे करने से आपकी system का performance बढ़ेगा यह ज बहुत फणी scenario है यह scenario मेरे साथ एक मेरे student ने share किया था उनके ट्विशन teacher थे उनके पास एक laptop हुआ करता था जिसमें वो अपने classes के record maintain करते थे अब उनको एक बार गाओ जाना था और उनके आजो बाजो में चोरी के बहुत सारे incident हो गये थे जैसे कि laptop चोरी होना mobile चोरी होना तो उनके पास जो फ्रीज था वो बंद कर दिया और फ्रीज के अंदर laptop रखके फ्रीज को lock करके चावी साथ में लेके के अब जब वो गाओं से लोटे दो तीन दिन के बाद गाओं से लोटे तो उनको याद नहीं रहा कि उनको फ्रीज में laptop रखा है और उनके wipe ने अगर आप ऐसी जगह पे रखते हो जहां पे moisture ज्यादा है जैसे आप kitchen के आजू-बाजू में laptop रखते हो या fridge के आजू-बाजू में laptop रखते हो फ्रीज में तो आपको उस नहीं रखोगी इनकी तरह आप समझदार हो उतने तो तो अगर आप fridge के आजू-बाजू या kitchen के आ chances होते हैं इसलिए आप अपने laptop को ऐसी जगह पे ना रखे यह सात्वा point मुझे आपको बताना था और यह scenario भी मुझे आपको बताना था तो कैसे लगे आज के यह points मुझे जरूर comment section में बताना यह follow करना और साथी में like share और comment करना और अगर आपको मेरा teaching style पसंदे मेरी teaching energy और मेरे सारे चैनल के link दिये जहाँ पर website की उपर मेरे ISO certified courses available है आप घर बैटे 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 computer master बन सकते हैं एक बैटे ज्यादा ही बोल दिया था मैंने फिलाल तो इतना ही मैं में लोंगा कुछ और इंटेश्री वडियों के अंदर तब तक लिए अपना खयाल रखिए